अंग्रेजी शासन की अमानवियता और भारतियों की दयनिय स्थिती से परिशान होकर जिन अंग्रेज अधिकारियों ने भारतियों को नई राजनीतिक चेतना का संदेश दिया उनमें एलन ओक्टेवियन ह्यूम प्रमुक्त थे ह्यूम साहब ने ये अच्छी तरह महसूस कर लिया था कि सन 1857 जैसे असंतोष के भीशन विस्पोर्ट से बचने के लिए एक नई राशनीतिक संस्था की बहुत जरूरत है उन्होंने उस समय के वोईस उराय लौट डफरिन के साथ विचार विमर्ष किया इसके बाद ह्यूम साहब ने भारती नेताओं से भी बातचीत की उन्होंने भारती नेताओं को जगाने के उद्देश्य से कहा था अगर देश के बढ़े लिखे लोगों में से केवल पचास लोग भी सामने नहीं आ सकते तो भारत के लिए उन्नत जीवन की आशा करना बेकार है भारतवासी विदेशी हाथों की कटपुतली बने रहेंगे हुम सहब की इस अपील का बड़ा जोरदार प्रभाव पड़ा उन्हें लगा कि एक अंग्रेस उन्हें ललकार रहा है और स्वत्रम्तता की ओर बढ़ने के लिए कह रहा है इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है इधर भारतिये नेता अखिल भारतिये कॉंफ्रेंस की तैयारी में चुट गए उधर हुम सहब ब्रिटिश पार्लेमेंट के सदस्यों से बातचीत करने लंदन गए हुम सहब ने अपनी इस संस्था का नाम नाशनल यूनियन रखा और इसका अधिवेशन पूना में होना निश्चित हुआ था किन्तु जब वो 2 दिसंबर 1885 को लंदन से लोट कर बंबई पहुँचे तो उन्हें मालू हुआ कि कलकत्ता की इंडियन इस संस्था ने अपना राष्ट्रिय सम्मेलन 25 से 27 दिसंबर तक बुलाया है तो हुम सहब ने अपनी संस्था का नाम बदल कर नाशनल कॉंग्रिस कर दिया और इसके प्रथम अधिवेशन के तिथियां भी 28 से 30 दिसंबर 1885 तै कर दी किन्तु पूना में हैजा फैलने के कारण अधिवेशन का स्थान बदल कर बंबई किया गया बंबई प्रेजिडेंसी एसोसियेशन ने इतने कम समय में भी अधिवेशन कराने की जिम्मेदारी ले ली इस तरह नाशनल कॉंग्रिस का प्रथम अधिवेशन बंबई में होना निश्चित हुआ गोकुल दास देशपाल संस्कृत विद्याले में प्रतिनिधियों के ठहरने का इंतिजाम किया गया अधिवेशन की सारी तैयारियां हो गई और सभी प्रतिनिधियों को स्थान परिवर्तन की सूचना तार द्वारा दे दी गई 28 दिसंबर को शुरू हुए नाश्रल कॉंग्रेस के इस अधिवेशन में उम्मीद तो थी कि करीब सौ लोग भाग लेंगे लेकिन कुल 72 लोगों ने भाग लिया इस अधिवेशन के बारे में बंबई स्थित लंदन टाइम्स के संभाद दाता ने लिखा था इसमें मदरास लाहोर बंबई और कलकत्ता तक समुझे भारत का प्रतिनिधित हुआ था संभवता पहली बार जब से संसार का आरम हुआ है भारत एक राश्र के रूप में यहां एकत्रित हुआ था इस अधिवेशन की एक विशेशता ये थी कि सभी प्रांथ के लोग अपनी अपनी परमपरा गत्वेश भूशा और विशेश पगड़ियों में आये थे अधिवेशन की दो बातें और भी खास थी एक तो ये कि इसमें सरकारी करमचारियों ने भी भाग लिया था और दूसरी ये कि पहली बार देश के विभिन्न भागों के लोग एक ही मंच पर राश्ट्रिय समस्याओं पर विचार करने आये थे नाश्टरल कॉंग्रेस के पहले अधिवेशन की कारवाई 28 दिसंबर को दोपहर बारा बजे शुरू हुई थी सबसे पहले ह्यूम सहाब ने बंगाल के प्रसिद्ध बैरिस्टर डब्लियो सी बॉनर जी का नाम अध्यक्षपत के लिए प्रस्तुत किया डब्लियो सी बॉनर जी बंगाल के प्रसिद्ध बैरिस्टर और राष्ट्रवादी विचारों के समर्थ थी वे जब नाश्टरल कॉंग्रेस के प्रथम अधिवेशन के प्रथम अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठे तो उपस्तित जनसमूह ने उनका जोरदार स्वागत किया अपने अधक्षिये भाषण में डब्लियो सी बॉनर जी ने कॉंग्रेस के लक्षों कुस्पष्ट करते हुए कहा था भारत के हित के लिए इंग्लेंड ने बहुत कुछ किया है इसके लिए पूरा देश इंग्लेंड का भारी है उसने हमें गती दी रेलवेटी और सबसे कीमती वस्तू पाश्चातिक शिक्षा दी कर दो परंतो अभी हमें बहुत कुछ करना है देश के वासी जैसे जैसे शिक मेरा विश्वास है कि हम जो चर्चा करेंगे वो सरकार तथा प्रजा दोनों के लिए लाप्रत भूगी कॉंग्रस के प्रथम अधिवेशन का अन्द महारानी विक्चोरिया की जैजैकार से हुआ इस जैजैकार का प्रस्ताव पेश करते हुए यूम साब ने कहा था बहारानी के लिए जैकार केवल तीन बार नहीं बलकि तीन का तिगुना और यदी संभव हो तो उससे भी तिगुने की जाए इस अधिवेशन और कॉंग्रेस के जन्म के बारे में हालां कि कहा गया था कि कॉंग्रेस कट्टा राजभक्त संस्था है और इसे विद्रोहियों का अड़्डा ना समझा जाए किन्तु साथ ही ये भी स्विकार किया गया कि कॉंग्रेस का जन्म भारत के राजभ्यति के तिहास में एक अभूत पूर्व खटना थी इसने एक नव युग के आगमन की खोश्णा की राश्ट्री एकता के युग की खोश्णा की जो उपर से लादी नहीं गई थी बलकि ज इसमें 440 लोगों ने भाग लिया था इस अधिवेशन में पहली बार बंकिम चंद्र चाटर जी का गीत बंदे मात्रम गाया गया था बंकिम बाबु ने ये गीत अपने प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मच में लिखा था जिसके माध्यम से उन्होंने भारतिय जनता के सामन स्वाधीनता की लड़ाई का एक इतिहास प्रस्तुत किया था बंकिम बाबु को बच्पन से ही अपने मात्र भूमी और मात्र भाषा के प्रतिप्रेम था उन्होंने अंग्रेजी के मुकाबले बांगला भाषा के सहित्य को शेष्ट सद्ध किया और ऐसी रचनाय दी जिनक दर्शन नामक एक सहित्यक पत्र भी प्रकाशित किया उन्हें आधुनिक बांगला का जनक कहा जाता है उनका गीत वंदे मात्रम स्वाधीनता संग्राम में राष्ट्रियता का संचार करने वाला सिध्ध हुआ और वंदे मात्रम का घोश स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प काया था कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष थे दादा भाई नौरुजी एक पार्सी परिवार में जनमें दादा भाई नौरुजी बश्पन से ही बड़े प्रतिभाशाली छात्र थे उनके अध्यापक उन्हें भारत की आशा कहा करते थे शिक्षा प्राप्त करते ही दादा भाई गणत के प्रोफेसर बन गए और तभी से राजनीती में भाग लेने लगे थी उन्होंने सन अठारा सु बावन में बंबई एस्सूसियेशन के स्थापना की थी और रास्त गुफतार नामक एक पाक्षिक अखबार भी निकाला था सन अठारा सुकश्पन में एक ब्रिटिश कंपनी के आमंत्रण पर दादा भाई इंग्लेंड चले गए वहां उन्हें इंग्लेंड और भारत की सामाजिक आर्थिक और राश्नेतिक स्थिति की तुलना करने का अफसर मिला दादा भाई ने ब्रिटन की जनता में भारत के प्रती दिल्चस्पी पैदा करने की कोशिश की इस तरह वो थीरे थीरे भारत की दशा सुधारने के काम में पूरी तरह से जुट गए कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्षपत से उन्होंने अंग्रेजों के शासन के प्रती विश्वास व्यक्त करते हुए कहा था यह महरानी विक्तूरिया और बिटेन के नागरिकों के कारण ही संभव हो पा रहा है यहां निर्भय और स्वदंतर रूप से निसंग कोच अपने विचारों को व्यक्त कर रहे हैं जैसे जैसे कॉंग्रेस का विकास होता गया उसमें ये विचार भी विक्सक होने लगा कि देश में अपना शासन हो और घुलामी से मुक्ति मिले मिस्टर हूम इस बात पर बराबर जोर देते रहे कि वैधानिक तरीके से संखर्ष करते रहने से अवर्ष्य सफलता मिलेगी किन्तो यदि विपलवी ढंग अपनाया गया तो ये एक भयानक भूल होगी कॉंग्रेस का तीसरा अधिवेशन सन 1887 में मद्रास में हुआ इसकी अध्यक्षता बद्रुदीन तैयब जी ने की थी तैयब जी भारतिय स्वतंतुता संग्राम के नव्युक की नीव डालने वालों में से एक थी उन्होंने इंग्लेंड से बरिस्ट्री पास की थी इंग्लेंड में ही वो दादाभाय नौरुजी के संपर्थ में आये और तभी से वो राजनीती में दिल्चस्प लेने लगे थी भारत तोटकर वो बंबई हाई कोट में वकालत करने लगे थे और इसके साथ ही उन्होंने राश्ट्री भावना का प्रचार भी शुरू किया देश के मुसल्मानों को आवाज दी थी कि वे अन्य धर्म बचाती वालों के तरह देशवासियों के हित में काम करने के लिए आगे आए कॉंग्रेस का चौथा अधिवेशन इलहबाद में सन 1880 में हुआ इसमें 1248 लोगों ने भाग लिया इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे स्कॉट्लेंड वासी जॉर्ज यूल इस समय तक जिस जनचेतना का उदह हो चुका था उससे अंग्रेश शासक और स्वय मिस्टर हुम को डर था कि ये कहीं उग्रूरूप धारण न कर ले कॉंग्रेस का पांच्वा अधिवेशन सन 1889 में बंबई में विल्यम बेडनबर्ग के अध्यक्षता में हुआ वो बड़े उच्चाही और कर्मच्व्यक्ति थी इंग्लिन में भारत विरोत प्रचार का उन्होंने जोरदार खंडन किया था अपने अध्यक्षिय भाशन में उन्होंने स्वष्ट किया था कि भारत के लोग शान्ती सुवयवस्था और स्वस्थ शासन चाहते हैं सन अठारा सुनब्वे में कॉंग्रेस का छटा अधिवेशन बंबई प्रेजिदेंसी एस्सोसियेशन के जनक और कॉंग्रेस के प्रारमभीत सदस्थ से फिरोश शा मेहता की अध्यक्षता में बंबई में ही हुआ फिरोश शा मेहता ने इंग्लेंड में बेरिस्ट्री पढ़ी थी और वहीं दादा भाई नौरुची के संपर्क में आकर राश्ट्री आंदोलन में शामिल हो गए थे उनकी विद्वता, समझदारी और दूरदर्शिता का लोहा ब्रिटिश सरकार तक मानते थे वो अपने को पहले भारतिये फिर पार्सी मानते थे इसके बाद सात्वा अधिवेशन सन 1891 में नाकपुर में पी आनंद चारलू की अध्यक्षिता में हुआ वो एक प्रसिध्ध वकील, शिक्षा शास्त्री और समाच्च धारक थे कॉंग्रेस से वो उसकी स्थापना काल से ही जुड़े हुए थे वो चाहते थे कि अंग्रेजी शासन का आन्थो राश्ट्रियता की भागना जागे और देश्ट के लोग अपने संस्कृती का महत्व समझें यद्यपी हमें बहुत थोड़ी सफलता मिली है परन्तु आगे आने वाली पीडियां हमारे परीश्रम का फल चखेंगी और उन लोगों को याद करेंगी जिन्होंने साहस और निष्ठापूर्वा की त्याक करते हुए अपने धे को प्राक्त करने के लिए कश्ट सहें हैं जैसे उदारवादी नेताओं का काफी प्रभाव फ्यल चुका था सुरंद्रनाथ बैनर्जी भारत की राजनितिक एकता आंदोलन के जनक थी उनकी भाशन शैली बड़ी ही प्रभाव शाली थी आवाज इतनी बुलंद थी कि बड़ी बड़ी सभाव में सबसे पीछे लेकिन इसके साथ साथ वो राजनीती में भी बड़ी मुस्तैदी के साथ काम करते रही गोपाल कृष्ण गोखले एक साधारन परिवार में जन में थी किन्तु अपनी प्रतिभा के भल पर उन्होंने केवल 18 वर्ष की आयू में ही बिये कर लिया था फिर वो आर्थिक समस्य के कारण अध्यापन करने लगे साथ ही साथ उन्होंने कानून की पढ़ाई भी जारी रखी वो राजनीती और शिक्षा को मिलाने के पक्षमे नहीं थी उनकी सपष्ठ धारना थी कि देश सेवा करने का मुख्य उपाई यही है कि हम अपना जीवन निश्पाप बनाए लेक चंद्रपाल और पंजाब में लाला लाश्पत राय जैसे नेता थे जो अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध कठोर नेती अपनाने के पक्ष में थी बाल गंगाधर दिलक जब वकालत पढ़ रहे थे तभी से यह जानने लगे थे कि देश की हालत सुधरना है तो देश के लि अर्विंद खोश अनेक भाशाओं के विद्वान थे वे दर्शन के ग्याता थे वो ना केवल भारत को गुलाम बनाने वाली ताकतों के विरुद्ध थे बल्कि भारत को स्वतंत्र करने के लिए कुछ भी करने को बेचैन थे उन्होंने बंकिम चंद्र चाचर जी के गी वंदे मात्रम को प्रेड़ना का महान स्रोत माना था वंदे मात्रम से उन्होंने तीन बातें सीखी थी वलिदान और निष्ठा आत्मानुशासन और संगठन देश भक्ति का धर्व विपिन चंद्रपाल अपने सिध्धान्त के पक्के थे उनके विचार क्रांतिकारी थे और वो प्रिटिश सरकार के विरुद्ध कारे करते रहें उनके भाषणों और लेखों का बड़ा सबरदस्त प्रभाब होता था लाला लाशपत्राय ने नवयुपकों में स्वदेश भक्ति का पीजारूपण किया था लाला जी पर विद्यार्थी जीवन में ही आरे समाज के संसकार पड़ चुके थे वकील बनने के बाद उन्होंने आरे समाज का प्रचार किया और इसके साथ ही जागी राशनीतिक चे इस तरह गरम दल के नेताओं ने कठोर नीतियां अपनाने पर जोर दिया जबकि दूसरी ओर उदारवादी नेता अपने ही रास्ते पर चलने की प्रेणा देते रहे ये भारतिये राशनीति का एक ऐसा मोर था जिसने स्वतंत्रता आंदोलन को नई कति नई दिशा दिया झाल झाल झाल